हम्म dj sir coaching classes पर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि अपने अपना जो टॉपिक चल रहा है वो रक्त का, रक्त का फर्स्ट टॉपिक हो गया, फर्स्ट भाग हो गया, ये सेकंड भाग। चलते तो अपन स्टार्ट करते हैं। तो हमने फर्स्ट भाग में देखा था रक्त के बारे में, हमने बेसिक जानकारी देखी थी, उसमें हमने प्लाज्मा के बारे में भी पढ़ा था। आज हम रक्त का ठोस भाग के बारे में हम जानकारी पढ़ते हैं। तो ये हमारा रक्त का भाग, रक्त का सेकंड भाग, रक्त। इनमें सबसे जो पहले आती है वो आती है लाल रक्त कणिका, लाल रक्त कणिका। इनको हम शॉर्ट में आरबीसी भी कहते हैं, कहा जाता है इनको शॉर्ट में आरबीसी भी कहा जाता है। ये रक्त की पहली है लाल रक्त कणिका, इनको शॉर्ट में आरबीसी के नाम से भी हम जानते हैं। इनका जो वैज्ञानिक नाम है, इनका जो वैज्ञानिक जो नाम है वो है, इनको एरिथ्रोसाइटस कहते हैं। क्या कहते हैं? एरिथ्रोसाइटस भी कहा जाता है। इनका जो वैज्ञानिक नाम है इनको एरिथ्रोसाइटस भी कहा जाता है। इसके बाद इनका निर्माण, इनका निर्माण अगर आरबीसी की बात करें, आरबीसी का जो निर्माण होता है वो अस्थि मज्जा में होता है, अस्थि मज्जा में होता है। किसमें होता है? अस्थि मज्जा में, बोन मेरो, बोन मेरो। यहाँ पर एक नोट लिखते अपन, यहाँ पर एक नोट आता है कि भ्रूण अवस्था में, भ्रूण अवस्था में आरबीसी का, आरबीसी का निर्माण यकृत में होता है, यकृत लीवर में होता है, लीवर में होता है।
हम पढ़ रहे हैं रक्त का ठोस भाग, उसमें सबसे पहले जो हमने ली है वो ली है आरबीसी, लाल रक्त कणिकाएं। इनका जो वैज्ञानिक नाम है वो एरिथ्रोसाइटस है। इनका जो निर्माण होता है वो अस्थि मज्जा में होता है या बोन मेरो में होता है। एक नोट है, भ्रूण अवस्था में आरबीसी का जो निर्माण होता है वो यकृत में होता है। किसमें होता है? यकृत में होता है, लीवर में होता है। आगे देखते हैं हम इनकी मृत्यु, ये यकृत व पीलिया में होती है। इनका जीवन काल, इनका जीवन काल 20 से 120 दिन तक रहता है। इनकी जो मृत्यु होती है वो यकृत मतलब लीवर में होती है। इनका जो जीवन काल होता है वो 20 से 120 दिन तक ये क्या रहती है, जीवित रहती है। फिर यहाँ पर एक नोट अपन लिखते हैं, आरबीसी का, आरबीसी का कर्व स्थान किसे कहा जाता है? इसका कर्व स्थान किया जाता है यकृत को। ये क्या किया जाता है? आरबीसी का ये कर्व स्थान है। तो इनकी जो मृत्यु होती है वो यकृत, जीवन काल है 20 से 120 दिन है। आरबीसी का जो कर्व स्थान है उसे यकृत कहा जाता है। आगे चलते हैं अपन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से हर एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। अगला देते हैं अपन, आरबीसी, आरबीसी कोशिकाओं, कोशिकाओं में केंद्रक नहीं होता है, केंद्रक नहीं होता। आरबीसी की जो आरबीसी जो कोशिका होती है उनमें केंद्रक नहीं पाया जाता है। आरबीसी कोशिकाओं में केंद्रक नहीं होता है। हमने कोशिका में देखा था कि कोशिका का जो मुख्य प्रधान होता है या, या जिस पर कोशिका का नियंत्रण रहता है, ये कोशिका का प्रबंधक होता है, वो केंद्रक होता है। लेकिन आरबीसी जो कोशिका होती है उन कोशिकाओं में केंद्रक नहीं होता, केंद्रक नहीं होता, केंद्रक नहीं होता है। अगला पॉइंट हम ले, देखते हैं, लेकिन यहाँ पर एक अपवाद है। अपवाद क्या है? ऊंट है, लामा। तो ऐसे जानवर है, इनकी आरबीसी में, इनकी आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है, केंद्रक पाया जाता है, केंद्रक पाया जाता है। जैसे कि हमने पहली लाइन में देखा था कि जो आरबीसी कोशिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता है, लेकिन इसका भी क्या है, एक अपवाद है, ऊंट और लामा, इनकी आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है, केंद्रक पाया जाता है। हम सेकंड पॉइंट पर चलते हैं। सेकंड जो पॉइंट है हमारा, आरबीसी कोशिकाओं में, कोशिकाओं में हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन नामक रंजक पाया जाता है, पाया जाता है। रक्त की आरबीसी कोशिकाओं में हीमोग्लोबिन नामक रंजक पाया जाता है, जिसके कारण, जिसके, जिसके कारण रक्त का रंग लाल होता है। हीमोग्लोबिन के कारण ही आरबीसी का जो रंग होता है वो लाल होता है। ये बहुत क्या है, इंपॉर्टेंट है। आरबीसी कोशिकाओं में हीमोग्लोबिन नामक रंजक पाया जाता है, जिसके कारण रक्त का रंग लाल होता है। हम हीमोग्लोबिन की बात करते हैं, देखते हैं हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन इनको हम अलग कर देते हैं, इसको हम अलग कर देते हैं, हिम प्लस ग्लोबिन। यहाँ पर साथियों जो हिम है ये इसको लोहा कहा जाता है, ये क्या है, ये प्रोटीन है, ये क्या है, प्रोटीन है। लेकिन हीमोग्लोबिन में कौन से लोहा पाया जाता है? तो यहाँ पर जो लोहा है वो हीमे, हीमेटिन है। कौन सा है? हीमेटिन नामक का, नामक लोहा पाया जाता है। ये आपको ध्यान में रखना है। जब हीमोग्लोबिन जब अकेला रहता है तब उसका रंग कैसे दिखाई देता है? तो यहाँ पर एक मैं नोट लिख देता हूं, हीमोग्लोबिन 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 का जो रंग होता है ये बैंगनी रंग का दिखाई देता है। बैंगनी रंग का, कौन से रंग का दोस्तों? बैंगनी रंग का होता है। हीमोग्लोबिन जब अलग रहता है तब बैंगनी रंग का दिखाई देता है। जब ये ऑक्सीजन से क्रिया करता है तब इसका जो रंग होता है वो लाल रंग हो जाता है। आपको अच्छे से समझ में आया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अब हम देखते हैं आरबीसी का कार्य, ये कार्य क्या करती है, ये कार्य क्या करती है। तो इनके जो कार्य है, पहला कार्य है रक्त का, रक्त का निर्माण करना। इन्हीं की वजह से ही रक्त का निर्माण होता है। रक्त में सर्वाधिक संख्या में आरबीसी पाई जाती है। आरबीसी की संख्या रक्त के अंदर सर्वाधिक होती है और जो रक्त का निर्माण होता है वो भी आरबीसी से होता है। दूसरा जो पॉइंट है साथियों, आरबीसी, आरबीसी ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन आरबीसी, आरबीसी कोशिका ऑक्सीजन व कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करती। क्या करती है? परिवहन करती है, परिवहन करती है। हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन को ले जाना, शरीर के विभिन्न अंगों तक ऑक्सीजन पहुंचाने का जो काम करती है वो रक्त की आरबीसी ही करती है, लाल रक्त कणिका ही करती है। और शरीर से CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालने का काम भी हमारी आरबीसी ही करती है। तो पहला हो गया रक्त का निर्माण करती है, दूसरा हो गया आरबीसी कोशिका ऑक्सीजन व CO2 carbon dioxide gas का परिवहन करती है। क्या करती है दोस्तों? परिवहन करती है। ये हमारी कंप्लीट रक्त की फर्स्ट कणिका है, आरबीसी कंप्लीट हो गई है। ठीक है, इसको अच्छे से आपको देखना है पूरा वीडियो और अपने दोस्तों के पास शेयर करना है और आपके विचार कमेंट में आप बता सकते हो। जो नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।